देव दर्शन या शक्ती प्रदर्शन पूर्व सीयम वसंदरा राजे मेवाड में तीन दिवस्य धार्मिक यात्रा का आज उनका आखरे दिन है वसंदरा राजे की इस यात्र को शक्ती प्रदर्शन के तौर पर देखा जा रहा है पूर्व सीयम वसंदरा राजे आज सुभा दस बजे बनेडा पहुंची। दिवंगत पूर्व सांसद राजादी राज के हिमेंदर सिंग के परिजनों से मिलेंगी। आतरा के आखरे दिन आज अजमेर पहुंचेंगी वसंदरा राजे। रूपंगर सलेमा बाद दर्शन के बाद वसंदरा राजे पुषकर के ब्रह्मा मंदिर में दर्शन करेंगी। इसके लावा खुआजा गरीब नवास की दर्गा में हाजरी देने का विकारे करम है। इससे पहले कल उन्होंने बीलवाडा जिले में दिवंगत वीजे पीनेताओं के परिजनों से मुलकात करके करेडा में आमसभा को संभोधित किया। सभा में वसंदरा राजे ने कहा कि ये राजनितिक यात्रा नहीं है। भगवान के आशिरवाद से कोविड चला गया। इसलिए उधन्यवाद करने के लिए पर आई है। बीलवाडा में वसंदरा राजे ने स्वर्गे नाथुलाल गुर्जर की मूर्ती का नावरण किया, शिफारवती उध्यान का लोकार पन किया। हमेशा आगे होकर उसके लिए हां किये और आगे विजय को पूरा मुख्य मंत्री बनेगी। तो मुझे पूरा विश्वाद हैंगी फुष्कर के लिए जो एक बड़ी समस्षा है शिवर्ज की उसको भी अक्ष्य खतम करेंगी। और ये शेता स्वीरे इस वक्त आपके टीवी स्क्रीन पर आज अजमेर में है वसंदरा राजे। सावल्या में दर्शन किये 23 नवंबर को चतोरगड में बासवाड़ा में मातरिपुरा के दर्शन किये समाधी पर कुष्पांजली वसंदरा राजे ने अरपित की बासवाड़ा में उदैपूर में 24 नवंबर को और आज अजमेर यात्रा है उनकी 26 नवंबर को और आखरी दिन है उनकी आत्रा का। करेंगी वह सुंद्रा राच्व है।